हाई बच्चो कैसे हैं आप लोग आप लोग की पढ़ाई कैसे चल लए है अच्छे से करिए बोड एक्जाम आने वाले हैं इस वीडियो में हम एक्सरसाइज 11.1 एरिया रिलेटेट टू सर्किल सुरू करने जा रहे हैं हमने आपको इसका पूरा कॉंसेप्ट समझा चुके है सारे फार्मूले बता चुके हैं आप वीडियो नहीं देखे हैं तो जाके देखिए एरिया रिलेटेट टू सर्किल डालिए आपको मिल जाएगा मन्थन पार्ट साला पे तो चलिए सुरू करते हैं एक्सरसाइज 11.1 तो पहला कॉस्चन है इसमें find the area of sector of circle with radius 6 cm if angle of sector is 60 देखेंगे आपका radius दे रखा है 6 cm और जो angle दे रखा है 60 डिग्री इससे हम area of sector find करेंगे चलिए करते हैं तो आर की value आपका दे रखा है 6 cm और एंगिल दे रखा है आपका 60 डिग्री ओके तो आपको find out करना area of sector तो लिखेंगे area of sector देखें figure बनाते हैं यह figure है ओके यह center ले लिजे और आप जानते हैं same radius से जो boundary cover होता है वो क्या होता है sector होता है यह A है और यह B है यहाँ पे आप P लिख सकते हैं और यहाँ पे कहीं पे आप Q लिख सकते हैं यह minor sector होता है यह major sector होता है तो इसका बात कर रहा है यह इस sector का बात कर रहा है यह area हमें find out करना है तो निकालेंगे फार्मूला आप जानते हैं थीटा अपान क्या होता है 360 into pi r square ओके चलिए value पूट करते हैं थीटा की value आपका 60 दे रखा है 360 into pi की value आप जानते हैं 22 by 27 होता है r की value आपका दे रखा 6 into 6 दे रखा है चलिए 0 से 0 cancel कर दीजेगा 6 बन जा 6 और 6 सिख जा 36 इस 6 को इस 6 से cancel कर दीजे इसको multiply करिए 22 into 6 divided by 7 तो आपका आज आएगा 6 2 जा 12 हो जाएगा carry 1 6 2 जा 12 and 13 132 by 7 cm2 एरिया की unit cm2 एक है unit square लिखा जाता है या square unit लिखेंगे तो यह complete हो गया one question यह answer है कुछ भी नहीं है आप यह angle आपका 60 degree दे रखा था और radius आपका यह 6 cm दे रखा यह r की value है यह theta की value आप निकाल फार्मुले में value पुट करके निकाल दीजे इसको आप divide भी कर सकते हैं ठेक है लेकिन आपका answer NCRT में यही दिया है तो यही लिखें exercise 11.1 question number second देखेंगे find the area of quadrant of the circle whose circumference is 22 cm इसमें आपको a quadrant का मलब होता है quarter one by fourth करेंगे वह हम बताते हैं अभी और circumference आपका दे रखा है 22 cm इसमें आपको इससे circumference से आप क्या निकाल लेंगे radius निकाल लेंगे और quadrant से हम क्या निकाल लेंगे area निकाल लेंगे चलिए देखेंगे circumference आपका दे रखा है 22 दे रखा है centimeter हमारा क्या दे रखा circumference तो circumference का फार्मूला जानते है circle के circumference का 2 pi r होता है 22 यहाँ से r की value निकालिए तो आप लिखेंगे 22 divided by 2 pi अगर आप value put कर लेते हैं तो आप लिखेंगे 22 divided by 7 अब हम 7 को यहाँ लिखने के बजाए उपर लिख देते हैं 7 उपर चला जाएगा अब यह देखिए cancel हो गया तो आपका r की value आगया 7 by 2 आगया आप इसको divide मत करिएगा ऐसे रहने दीजे यह हमारा आगया r की value अब आप जानते हैं area निकालना है आप area का फार्मूला आप जानते हैं pi r square होता है क्या होता है pi r square बट इसने कहा है quadrant circle तो क्या करेंगे 4 कर दीजिएगा आप से बोला है area of quadrant तो आप लिख सकते हैं अब आगे देखेंगे यह 22 by 7 तो होता ही है रख लेंगे r की value आप जानते हैं 7 by 2 लिख देंगे into 7 by 2 और यह देखिए अपान 4 लिख दीजिए यह 4 भी कर दिया देखिए 7 से 7 कैंसिल हो गया यह 2 से इसको 11 बार कैंसिल करेंगे आप लिखेंगे 11 7 जा 77 और यह देखिए यह 2 नीचे चला आएगा 2 नीचे चला आएगा तो अब लिखेंगे 2 into 4 तो आपका आजाएगा यह answer आजाएगा 77 upon 8 cm square यह answer है आपका यह quadrant आप जानते हैं complete area का फार्मुला होता है पाई यार स्क्वाइर होता है अगर यह quadrant के बज़ाए हाप कहता तो 2 कर दीजिएगा तो यह अब लेकिन हाप के लिए मैं बोला हूँ यह हाप के लिए यह quadrant के लिए है यानि quarter के लिए जैसे आप चौमिन ओमिन खाने जाते हैं तो कहते हैं quarter दे दो हाप दे दो तो उसी quarter की बात कर रहा है quadrant की बात कर रहा है तो 1 by 4 से πाई यार स्क्वाइर में 4 से डिवाइड कर दिया quadrant बन गया तो यह आपका answer आ गया second answer second यह second का answer हो गया इक्सर साइज 11.1 question number 3 the length of minute hand of clock is 14 cm find the area of shift by the by minute hand in 5 minutes देखेंगे देखेंगे minute की जो सुई है वो 14 cm यानि 14 cm दे रखा है यानि यह radius हो जाएगा आपका यह कहनना चाहरा है अगर घड़ी 5 मिनट तक चलती है 5 मिनट तब उसका area क्या होगा आईए समझते हैं देखते हैं एक circle बनाईए यह circle बना दिया यहाँ पर 12 लिख दीजे यहाँ 6 लिखेंगे यहाँ 3 यह 9 और यहाँ पर 1 and 2 लिख सकते हैं यह हम सिर्फ में सिर्फ मिनट की सुई बनाने जा रहा है यह मिनट वाली सुई हो गई तो यह 5 मिनट के बना चल लई है इसने बोला 5 मिनट चलेगी तो यह angle अगर हमें find out radius हमारा दे रखा है 14 cm यानि r की value आपका दे रखा है 14 cm दे रखा है अगर theta की value find out हो जाए तो हम area निकाल सकते हैं तो यह हमारा क्या है sector sector का area निकाल सकते हैं आसानी से तो चलिए कैसे यह theta निकलेगा अरे भाई यह मिनट अगर की मिनट वाली सुई है जो मिनट वाली सुई है अगर यह यहां तक घुमेगी तो कितरे degree angle बनाती है 360 यह 360 degree angle बनाएगी जब 60 मिनट घुमेगी तब वा 360 degree angle बनाएगी तो आप लिखेंगे 60 मिनट आप लिखेंगे 60 मिनट angle angle is form 360 लिख सकते हैं तो वो 5 मिनट है वो 5 मिनट तो चल ला है यहां से यहां तक 5 मिनट ही आया है उसने question में कहा है 5 मिनट तक चलती है तो 5 मिनट में कितना angle बनाएगा चलिए बनाते हैं 360 into 5 divided by आप लिख लेंगे यह अटा देते हैं और यह भी अटा देते हैं confuse में तो यह गा 60 00 cancel यह हो जाएगा 6 तो आपका angle फार्म हो जाएगा 30 degree आपका angle यह बन गया 30 degree अब आप लिखेंगे अब यह क्या बनाए हैं यह तो sector है ना आपका sector तो लिखेंगे area आप area आप आप मत लिखें swept लिख दीजे swept by by minute hand और bracket में आप लिखेंगे area आप sector भाई देखना sector का area क्या होता है तुम लोग जानते हो अगर नहीं जानते हो जाके पढ़िए फार्म बीडियो देखिए फार्मूला देखिए अच्छे से तब कोश्चन करिए तो जल्दी से आसानी से साल्व हो जाएगा तो तो यह into pi r square क्या होता है pi r square इसमें value पुट कर दीजे answer आ जाएगा चलिए नीचे दिखाते हैं आपो each कल्टू दिया है theta upon 360 into pi r square value पुट कर यह theta की value आपका है 30 मिल गया और यह 360 into pi की value 22 by 7 22 by 7 और r की value आपने कहा 14 into 14 दो बार कल लेंगे तो 0 0 से cancel 3 बन जा 3 3 बन जा 3 3 2 जा 12 तो यह हो जाएगा 12 अब आप देखिए 7 से इसको cancel कर दीजे 2 आ जाएगा 2 से इसको cancel कर दीजे 6 आ जाएगा इसको भी cancel कर सकते हैं देखे यह से 11 से कर दीजे यह 2 3 जा और यह 11 हो जाएगा तो आपका आ गया 11 into 14 अपन 3 यह multiply कर लीजेगा sorry दिखेया नहीं आप लोगों को यह multiply आप कर लेंगे तो आ जाएगा 11 4 जा 44 आ जाएगा carry 1 4 आ जाएगा तो 15 आ जाएगा यही आपका answer हो गया तो यह 3rd का answer था 3rd question था आप एक बार देख लीजे ठेक है अच्छे से देख लीजे इसको फार्मूले में value put करना बस यहीं प्राबलम होती है ठीचा कैसे निकाले तो आप देखिए 60 minute में 360 बार 360 अंगिल घूम जाता है तो भाई 5 minute में कितना घूमेगा 30 उसी तरह अगर कोई भी value दे दे या जाए आप आसानी से साल्ब करके ठीटा की value निकालके area निकाल सकते है चलिए एक से साइज 11.1 का question number 4 देखेंगे a chord of circle of radius 10 cm यानि कहने का मतलब है किसी circle का radius दे रखा है 10 cm सब टेंड और right angle at the center उसमें एक right angle बनाया है find the area आप cross ponding minor sector का पूछा है area minor sector का और major sector पाई की value दे रखा है 3.14 चलिए करते हैं question number 4 का a circle बनाएंगे एक यहां से radius बनाईए यह हमारा center है और इस पे right angle हमें बनाना है यह right angle बना लिया ओके यह right angle बनाईए यह hypotenious बना दीजिए आप ठीक है थोड़ा सा तिन्हा मिना हो जा रहा है देख लीजेगा o यह a है यह b है ओके अग यह angle कितना होगा आप right angle जानते है यह 90 degree हो जाएगा तो हो गया काम आदा काम तो यही करा दिया ठीटा निकाला है आर की value आपको जानते हैं 10 cm दे रखा है यह भी 10 cm होगा यह r की value हमारा हो गया तो यहाँ पर लिखेंगे r की value क्या है आपका 10 cm और ठीटा की value क्या हो जाएगा 90 degree हो जाएगा अब आप देखेंगे area पर लिखेंगे area of right angle सबसे पहले आप लिखें area of right angle उसने आप से question में पूछा है minor segment की बात करना minor segment यही होगा अभी हम करेंगे यह segment है आप जानते हो अगर यह कोई circle है इस पर हमने card बना दिया तो यही तो minor segment होता है इसका पूछा है यानि इसका पूछा है यह वाले portion का यह वाले portion का जिसको हम dead desk कर रहे हैं यह पूछा है पहले तो यही पूछा है फिर major का पूछा है तो पहले आप पहले right angle निकाल दीजे इस right angle का area area आप right angle लिखेंगे right angle triangle लिखेंगे right triangle लिखेंगे sorry तो area of right triangle आप जानते हो कि क्या होता है one by two base into height होता है देखेंगे one by two base क्या है ten centimeter ten centimeter लिख लिए और perpendicular क्या है height जिसे कहेंगे आप 10 यह भी दे रखा है इसको cancel करिए five बार तो आपका आज आएगा 50 centimeter square यह निकाल लिया हम लोगोंने ओके अब देखिए right angle का आप निकाल दीए right angle का बता रहा हूँ भाई साब यह देख लिजेगा यह right angle है यह ten centimeter यह ten नहीं है तो यह इस right angle का हमने निकाल दिया अब आप क्या करिएगा area आप sector का निकाल लिया sector क्या होता है वह पहले देखिए चलिए एक छोटा सा figure बना लिजीए यह figure बना लिया अगर ऐसे आप बनाए होंगे तो यह sector ही होता है यह देखिए यह हमारा इस sector की बात कर रहा है यह sector पूरा तो यह 90 degree है यह आप जानते हैं तो आप लिखेंगे area of sector लिखे area of sector देखिए sector तो area जब आप sector का निकालते हैं तो theta upon 360 into pi r square लिखते हैं वैसे pi की value इसने दिया है 3.14 दे रखा है pi की value यहाँ पे लिख सकते हैं pi की value 3.14 यही value हमें put करना है ओके यह sector आपको यह formula remind होगा तो value put कर देते हैं यह देखिए 90 upon 360 into pi की value 3.14 कर लिजेगा और r की value दे रखा है यहाँ पे 10 into भई 10 वही रहेगा कोई बदलेगा थोड़ी न 10 into 10 कर लिजे 0 से 0 कैंसिल हो गया 9 बन जा 9 9 4 जा 36 2 से कैंसिल कर सकते हैं देखेंगे 2 2 तू जा 2 फाइब जा फिर 2 2 से कैंसिल कर यह 5 पर तो यह 5 5 जा क्या हो जाएगा 25 हो जाएगा 3.14 into 25 अब इसका multiply आप करेंगे तो करके बताता हूँ तो यह 78.5 cm square आ गया इसका आया है sector का आया है बार बार बता रहा हूँ area आप sector हम निकाले हैं ठेक है यह नीचे तो इस sector का निकाल दिया तो हमारा आ गया 78.5 आ गया अब आप खुद देखिए इस पूरे sector का हम निकाल चुके तो अगर यह हम इतना हमसे यह पूछा है तो अभी अभी right angle का निकाला उपर right angle का निकाल के दिखाया है और यह sector का अगर minus कर दिया right angle से sector के मेंसे यह minus कर दिया जाए तो हमारा यह बचेगा की नहीं बचेगा यह अभी अभी निकाला पूरे का यह हम पहले निकाले थे 50 इसमें से minus कर दिजे आपका area of minor segment का आ जाएगा तो लिखेंगे लिखेंगे area of क्या पूछा था area of area कहा लिए था भई area minor segment लिखे area of minor segment लिख लेते हैं अब आप जानते हैं area of minor segment लिखना है हमें तो आप क्या करेंगे तो आप लिख दीजे area यहाँ पे bracket में इसका लिख दे रहा हूँ तो equal to यहाँ पे नीचे लख रहा हूँ तो लिखेंगे area of sector sector minus area of right triangle क्या लिखेंगे right triangle ओके अभी अभी आपने निगाला area of area of sector 78.5 minus का area of right angle 50 है इसको minus करिए कितना आजाएगा देखेंगे 5 लिखेंगे और 50 से minus करेंगे तो क्या आएगा 5 8 और यहाँ 28.5 cm2 यही एंसर है एक एंसर अभी आ गया यह तो फाइस्ट एंसर हूँ ओके समझ में आ रहा है अब हमें निकालना है area of major sector क्या निकालना है second part में दिया है area of major sector देखेंगे ओ भी आसान है भाई लिखेंगे area of major sector major sector क्या बोला है major sector देखेंगे area major sector के लिए तो आप फार्मुरा लिखेंगे देखेंगे पहले फार्मुरा एक सर्किल बना लिजेगा तो आपको और आसानी हो जाएगी समझने में तो आप right angle जब बराएंगे यह ठीक है यह आपका एक sector है यह sector है minor sector यह major sector इसी major sector का area पूछ रहा है आपसे major sector आपके दिमाग में अगर फीगर रहेगा तो आसानी से कर लेंगे तो पहले complete circle ले लिजे area major sector दिखेंगे तो complete circle का pi r square लिखेगा minus करेंगे इस sector को minus कर दीजे major sector आजाएगा तो लिखेंगे area आप sector आप sector यहाँ पे o यहाँ पे a b और यहाँ पे p लिख लिजे तो sector नाम लिख सकते हैं आप ऐसे bracket में o a b o a p b यह लिख लेंगे यह हम निकालेंगे 3.14 into pi की value रख दिया और r की value 10 into 10 हो जाएगा minus area of sector हम निकाल चुके हैं 78.5 है यह हम multiply करेंगे 31400.2 नमबर पे लगा दीजे minus करिए तो क्या जाएगा 78.5 इसको subtract कर देंगे तो क्या answer आपका आ जाएगा आ जाना चाहिए अपका 235 है 235.5 आ जाएगा cm2 यही answer है तो आप जिस तरह मैं बता रहा हूँ अगर आप इस तरह के करेंगे तो आपको easily solve कर लेंगे देख लेंगे फिर से देख लीजे यह देखिए easily आप solve कर सकेंगे XSI 11.1 question number 5 देखेंगे in a circle of radius 21 cm and arc subtend and angle of 60 degree at the center find the पहला question दे रखा इसमें निकालने के लिए the length of arc निकालना है second है आपका area of sector farmed by the arc फिर third है area of segment farmed by the corresponding cord चलिए देखते हैं आपको radius दे रखा है आपका और यह क्या दे रखा है angle दे रखा है इससे आप length पार्क चलिए figure बनाते हैं फिर करते हैं एक circle ड्रा करिए और यह radius बना लीजे यह radius रेडियस दे रखा है आपका 21 cm यह भी 21 होगा और इस पर एक cord बना लीजे आप जानते हैं अगर कहीं अगर कोई यह circle है यह बना अगर यह center से कोई बन रहा है तो यह क्या होगा card होगा यह center है o ले ले लिजे यहाँ पर a ले लिजे यह b ले लिजे और देखेंगे radius आपका दे रखा है length of arc लिखेंगे length of length of arc arc क्या है वह हम बता रहे हैं आपको यह हमने बताया है आप जाके वीडियो देख लीजे यह arc है ठीक है इसी arc के बारे में पूछा है length of arc के बारे में तो आप लिखेंगे a, p, b लिख दीजिए जब आप लिख देंगे तो इसके लिए फार्मूला होता है theta upon 360 into 2 by r होगा अब value पूट कर यह 60 upon 360 into 22 by 7 हो जाएगा r की value 21 होगा तो 00 cancel 6 बन जा 6, 66 जा 36 और 7 से आप इसको cancel कर देंगे 3, 3 बन जा 3 है और 3, 3 जा यह हो जाएगा और 2, 2 से यह cancel हो जाएगा तो आप का आजाएगा यह 22 सेंटीमीटर आ गया length of arc इसका पहला answer आ गया चलिए second वाला देखेंगे देखेंगे अब area आप second point में दे रहाख है area of sector जो आपका arc ने बनाया है यह arc से बना है यह वाला portion का आपको निकालना है तो आप जानते हैं क्या होता है theta upon 360 into pi r square कल लिजे आ जाएगा theta की value 60 upon 360 into pi की value 22 by 7 r की value 21 into 21 करेंगे 00 cancel होगा 6 वन जा 6 6 जा 36 और यह देखिए 3 cancel हो जाएगा 7 3 जा 21 और 3 वन जा 3 32 जा इसको cancel कर देंगे तो क्या जाएगा 11 अब आप देखेंगे 11 into 21 करेंगे तो आपका आ जाएगा 231 centimeter square second का answer हो गया यह अब थर्ड देखेंगे थर्ड आपसे पूछा है area of segment by corresponding cord चलिए इसको दिखाते हैं आपको इसका third point देखेंगे निकालना है आपको area of segment form by the corresponding cord corresponding cord का मंदब यह निकालना है आपको यह वाला जिसको हमाई color कर रहा हूँ यह cord है आपका इसको आपको find out करना है इसका तो यह segment है आपका तो आप जानते है area of यह आपने निकाला लिखेंगे area of sector minus area of equilateral triangle अब देखेंगे यह 60 था यह 60 है यह 60 है यह हमारा isosilis triangle अगर यह angle 60 है तो यह दोनों angle भी तो 60 होगा isosilis triangle से तो यह हमारा क्या हो जाएगा equilateral triangle area of equilateral triangle अब निकालेंगे area of sector हम निकालेंगे 231 हो निकाल चुके हैं उपर minus लिखेंगे area of equilateral triangle का root 3 by 4 side का square okay तो लिखेंगे 231 minus का root 3 by 4 side हमारे पास 21 into 21 हो जाएगा sorry यह 21 है अब इसको हम solve करेंगे देखेंगे तो 231 minus का 1.73 into यह 441 हो जाएगा upon upon 4 यह solve करेंगे आप तो 231 इसको solve कर लेंगे तो आपका आजाएगा 190.73 अब इसको आप minus कर लिजेगा तो 40.27 cm2 यही answer होगा थर्ड का इसका यह आप जो segment निकालें या corresponding card कह रहा है यहाँ O लिख दीजे यहाँ A लिख दीजे B और P और यहाँ पर कहीं पर Q लिखेंगे तो आप सेक्टर को bracket में लिख सकते हैं A P B यह आपको निकालना था Exercise 11.1 question number 6 देखेंगे A card of circle of radius 15 cm subtend on angle 60 degree at the center Find the area of the corresponding minor and major segment of the circle आपको इसमें निकालना एरिया किसका? Segment का और minor का भी निकालना major का में Pi की value 3.14 रखेंगे और root 3 की value रखेंगे 1.73 देहरी चलिए देखते हैं एक circle बनाएंगे इसका center O radius बनाईए आप 15 cm यह हमने क्या बनाया? radius है 15 cm और यह chord हम मिलाते हैं इसको A और B तो यह हमें यह एक sector यह है यहाँ पे बना दे रहे हैं figure छोटा सा A B है जो यह हमारे पास है minor sector और यह हमारा क्या है? major sector इसी का area minor और major का हमें find out करना है जो की question में mention है तो इसके लिए ऐसा figure बनाना जरूरी होगा तो पहले आप क्या निकालेंगे देखे आर की value दे रखा है 15 cm और theta की value दे रखा है 60 degree अगर यह 60 degree है पहले निकाल लिए फिर बताते हैं यह 60 degree अगर यह 60 degree है यह दोनों ISO सेलिस्ट अंगल तो इसके अंगल कितने होंगे? यह भी 60 होगा यह भी 60 तो यानि यह equilateral को सो करेगा देखेगा पहले लिखेंगे area of area of sector sector आप area of sector bracket में लिख सकते हैं area of O यहाँ पे P लिखिएगा और यहाँ पे Q लिख दीजिएगा तो O A P B निकालेंगे तो यहाँ पे हम लिख रहे हैं area of theta upon 360 आप जानते हैं और pi R square लिखते हैं आगे देखिए value put करते हैं यह 60 upon 360 pi की value 3.14 रखेंगे क्योंकि mention है R की value हमारे पास 15 into 15 हो जाएगा 0 से 0 cancel 6 बंजा 6 6 बंजा 36 इसको cancel कर सकते हम लोग देखेंगे 3 2 जा 6 और 3 5 जा यह हो जाएगा इसको cancel कर दीजे यह आपका 3 बंजा 3 sorry 2 बंजा 2 point लगाए 25 जा 27 जा अब आपका आ गया 1.57 into 15 into 5 अगर आप multiply भी कर लेंगे इसका तो 117.75 cm square आ गया यह मैंने यह निकाला आप छोटा सा figure यहाँ बना सकते हैं आप ऐसे ताकि आपको याद रहे क्या कर रहे हैं आप 60 तो यह पूरे का बनाए हैं हमने अभी तो sector का निकाला गया यह एरिया ओके इसका निकाले हैं अब हम क्या करेंगे इसका निकालेंगे पहले एकुलेटर triangle का भी निकाल सकते हैं अलग से लेकिन जैसे हम बता रहे हैं वैसे कर लीगे अब लिखेंगे area of minor minor sector area of minor sector के लिए क्या करेंगे यह पूरा हम निकाल चुका इसमें से एकुलेटरल माइनस कर देंगे तो आपको यह पता चल जाएगा एक दूसरा फीगर यहां पे बना लीजे तो बेटर रहेगा ऐसे बना लेंगे यह हम निकाल चुके जिसकी वैलू आई है 117.75 cm2 अब आपको क्या करना है इतना इकुलेटरल का निकाल दीजे फिर माइनस कर दीजे आ जाएगा तो लिखेंगे area of minor sector आप लिख सकते हैं bracket में area लिखेंगे क्या लिखेंगे यह O है लिखेंगे यहाँ O A B यह P यह Q तो यहाँ पर area लिखेंगे A suffix में लिखेंगा A P B निकालना है यही तो आप निकाल ला है हो तो लिखेंगे area of A P B इकुल टू आप पूरे का area area of sector लिख दीजे यहीं पर sector यह area minus का लिखेंगे आप area इकुलेटरल ट्रेंगिल देखेंगे area of sector की value आपने निकाला है 117.75 minus का इकुलेटरल रूट 3 by 4 और side का square आप लिखते हैं यही होता है चलिए निकालते हैं 117.75 minus का रूट 3 की value दे रखा है root 3 की value दे रखा है 1.7 3 upon 4 into रखा है side की value हमारे पास क्या था 15 था ना 15 15 into 15 करेंगे ओके अब इसको अगर आप solve करेंगे तो 117.75 अगर इसको multiply करके आप solve कर लेंगे तो आप का आजाएगा 20.43 आजाएगा नहीं कलती कर रहे हैं यह आजाएगा 97.31 आजाएगा अब इसको subtract कर लेंगे जब आप तो 20.43 आजाएगा ओके तो यह area आपको पता चल गया है देखे यह minor sector यह minor sector की value पता चल गया आपको ओके जैसे यह figure बनाया तो यह आपको पता चल गया यह देख रहे हैं यह पता चल गया अब यहीं से आप आगे जाएंगे लिखेंगे area of major sector आपसे बोला है major sector major sector एक figure छोटा सा यहां बना लीजिए यह आपका है देखेंगे यह आपका A है यह B है यह P है और यहां पर Q था ओके तो आप लिखेंगे area major sector bracket में लिख सकते हैं area of A Q B निकालना है आपको तो लिखेंगे area of A Q B equal to लिखेंगा अब पूरे का area निकालिए पाई का है पाई यारी स्क्वार होता है माइनस इसको माइनस कर देंगे तो पता चल जाएगा आपको यह निकाल चुके हैं क्या निकालें आप area of क्या लिखेंगे A P B suffix में है यह area है आप लिखेंगे इसकी value लिखेंगे 3.14 R की value आपका दिया है 15 into 15 करेंगे माइनस का यह निकाल चुके हैं आप 20.43 इसको solve करते हैं 3.14 into 225 करेंगे माइनस का 20.43 अब इसको आप multiply कर लिजेगा मैं तो कर चुका हूँ तो आप देखेंगे 706.5 आएगा माइनस का 20.43 करेंगे और कोई चारा नहीं multiply करने के लावा ठीक है अब इससे subtract कर देंगे तो आपको major area major sector का area निकल जाएगा पूरे मसे यह minus करने जा रहे है यह पूरा आपका pi r square लगाएंगे क्योंकि circle के area क्या होता है अगर area निकालेंगे तो pi r square निकालेंगे और इसमें c यह minus कर देना है तो 686.07 cm2 यह पूरा answer हो गया 6 का आप एक बार देख लिजे तो ऐसे अगर आप solve करेंगे तो आसानी से solve कर ले जाएंगे अन्यथा problem होगी देख लिजे एक बार और